नमस्कार साथियों, अगर आपने CTET के फॉर्म को भरते समय कोई गलती की है, जैसे आपका नाम गलत हो गया है, फादर्स नेम गलत है, मदर्स नेम गलत है, या आपका ईमेल आईडी गलत है, फ़ोन नंबर गलत है, या इससे भी एक इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत सारे स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि सर भाषा के चयन में मेरी गलती हो गई है, भाषा एक की जगह मैंने भाषा दो भर दिया है या भाषा दो की जगह भाषा एक भर दिया है, तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए। आइए आप सभी लोगों को CTET से संबंधित कुछ प्रमुख जानकारी दे दें, क्योंकि अभी CTET का फॉर्म भरा जा रहा है और अगर आपने अभी तक CTET का फॉर्म नहीं भरा है तो आप सभी लोगों के लिए एक सुनहला मौका है कि CTET का फॉर्म जल्द से जल्द भर दें। यहाँ पे आप देख सकते हैं साथियों, CTET के फॉर्म को भरने की जो लास्ट डेट है 2023 जुलाई में जो एग्जाम होने वाला उसके लिए 26 अप्रैल तक, 26 मई तक जो है ये लास्ट डेट है। और आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि 29 तारीख से जो है हमारा एक विंडो खुलेगा, करेक्शन विंडो के नाम से हम इसको जानते हैं। आपने कोई भी गलती की है, चिंता मत कीजिए, घबराइए मत। आप सभी लोगों के लिए करेक्शन विंडो 29 मई से लेकर के 2 जून तक खुली रहेगी। यहाँ पे आप लोग ये डेट नोट कर सकते हैं। और आप सभी लोग मतलब यहाँ पे ये भी लिखा हुआ है कि आ, ये जो है आपको 3 से 4 दिन का समय टोटल मिलेगा, जिसमें आप जा करके करेक्शन कर लेंगे। करेक्शन के लिए अपने सारे डेटा को रेडी रखिएगा और आप सभी लोग यहाँ पे 29 मई का इंतजार कीजिएगा। जैसे ही 29 मई आएगा उसी दिन अपना जा करके करेक्शन कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग जानते हैं जुलाई के लिए जो है साथियों, और जुलाई और अगस्त में CTET का एग्जाम होने वाला है, उसकी पूरी तैयारी के साथ फिजिक्स वाला teaching wallah आ चुका है। आप सभी लोग हमारे एप्लीकेशन पे भी जोड़ सकते हैं फिजिक्स वाला teaching wallah पे, जहाँ पे आप सभी लोगों को पूरा निर्माण बैच मिलेगा, जिसमें आपको पूरा CTET की तैयारी कराई जा रही है। पेडागॉजी को अच्छे तरीके से पढ़ने के लिए या किसी भी सब्जेक्ट में आप अगर कमज़ोर हैं तो निर्माण बैच के माध्यम से इस बार बहुत अच्छा स्कोर ला सकते हैं। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मिलते हैं नए सेशन में आप सभी लोगों से। Thank you.